जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि UP scholarship की करेक्शन डेट आ गई है। अब आप घर बैठे अपना UP scholarship का फार्म ऑनलाइन करेक्शन कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको गूगल के सर्च बार पर टाइप करना है UP scholarship. UP scholarship type करने के बाद आपके सामने फर्स्ट इंटरफेस इस प्रकार से आएगा। तो आपको ऊपर वाली वेबसाइट पर ही आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप ऊपर वाली वेबसाइट पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने एक इस प्रकार से इंटरफेस शो होगा। फिर आपको स्टूडेंट वाले सेक्शन पर ही क्लिक कर देना है। स्टूडेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने नेक्स्ट इंटरफेस आएगा। वहाँ पर आपको अपना फार्म को सिलेक्ट करना है। जैसे कि यहाँ पर हम रिन्यूएबल वाले का फार्म सही करने जा रहे हैं, तो यहाँ पर हम post matric other than intermediate inter student college college पर हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर हमने सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद अब आप दोस्तों यहाँ पर आएगा, वहाँ पर आपको अपना फार्म नंबर जैसे रजिस्ट्रेशन संख्या और जन्म तिथि और डेट ऑफ बर्थ और अपने फार्म का जो कोड होता है दिया जाता है वो कोड डालना है और जन्म तिथि, उसके बाद में आपको सबमिट बटन पर क्लिक करके इसको सबमिट कर देना है। तो चलिए दोस्तों, ये मैं फटाफट से डाल लेता हूँ और आगे का प्रोसेस आपको बताऊँगा। तो यहाँ पर आपको सब फार्म फिल करने के बाद नीचे आपको ऊपर कैप्चा कोड मिलेगा। कैप्चा कोड आपको नीचे यहाँ पर फिल करना है। फिल करने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए दोस्तों, इसे यहाँ पर हम सबमिट कर देते हैं। सबमिट करने के बाद आपके सामने नेक्स्ट इंटरफेस आपका जो भी scholarship का फार्म होगा वो ओपन होकर चला आएगा। जैसे ही आपके सामने ओपन होकर scholarship का फार्म चला आए तो नीचे वहाँ पर आपको एक इस प्रकार से लिंक मिलेगा, जैसे कि नीचे यहाँ पर दिखाया जा रहा है। बाकी ये सब कलर लाल कलर से होगा। यहाँ पर ब्लैक कलर वाले पर क्लिक करना है, आवेदन पत्र को संशोधित करें। यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद जो भी कमी आपके scholarship फार्म में रहेगी वो वो कमी यहाँ से आप ठीक कर सकते हैं। और अब आप हमारे इस चैनल से जुड़े रहें, क्योंकि यहाँ पर मैं एडवांस ब्लॉगर कोर्स लॉन्च करने वाला हूँ। ये आपको फ्री प्रोवाइड करा दिया जाएगा। यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छी अच्छी सुविधाएं मिलेगी। ब्लॉगर अकाउंट कैसे बनाएं, इसको एडसेंस से कैसे अप्रूवल कराएं और पोस्ट लिखकर कैसे अच्छी वेबसाइट बनाकर आप बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं बिना इन्वेस्ट किए।